Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज का वीडियो मैं अपने कुछ सब्सक्राइबर्स की डिमांड पर बनाने वाला हूं और आज का यह वीडियो एक टिप्स वीडियो होने वाला है। मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स ने मुझसे पूछा था कि आ, मैं अपने वीडियो का थंबनेल कैसे बनाता हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि मैं कौन से ऐप का इस्तेमाल करके किस तरीके से अपने वीडियोज़ के थंबनेल बनाता हूं। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। दोस्तों, मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ गया हूं और यहाँ पे आप देख रहे हैं एक ऐप है पिक्सार्ट। पिक्सार्ट ऐप को मैं ओपन करता हूं। पिक्सार्ट ऐप का होम पेज कुछ इस तरीके से खुलेगा। अब यहाँ पे आपको नीचे दिख रहा है बीचों बीच प्लस का आइकन। इस प्लस आइकन पे आपको क्लिक करना है। तो अभी मैं प्लस आइकन पे क्लिक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं। एडिट ए फोटो, आपके पास कोई पहले से फ़ोटो है तो उसको आप एडिट कर सकते हैं। एडिट अ वीडियो का ऑप्शन है, मेक ए कोलेज है, बैकग्राउंड है। अगर मैं कोई अपना बैकग्राउंड अलग से लेना चाहता हूँ तो यहाँ पे ऑप्शन है। तो चलिए मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ एक बैकग्राउंड। तो बैकग्राउंड पे क्लिक किया मैंने। यहाँ पे बहुत सारे बैकग्राउंड्स आपको दिख रहे हैं। जैसे मैं अभी येलो कलर का बैकग्राउंड ले ले रहा हूँ। तो स्क्रीन पे आपका बैकग्राउंड कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हमको क्या करना होता है यहाँ पे, अगर हमने YouTube का थंबनेल बनाना है तो सबसे पहले इस बैकग्राउंड का रेशियो सेट करना पड़ेगा। तो इसको सेट करने के लिए हमको यहाँ पे टूल्स ऑप्शन दिख रहा है, तो टूल्स पे क्लिक करना है। टूल्स पे क्लिक करने के बाद सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखेगा क्रॉप। तो क्रॉप पे क्लिक करना है। क्रॉप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए बहुत सारे रेशियो आपको दिख रहे हैं, जिसमें से YouTube के थंबनेल का जो रेशियो होता है वह होता है सिक्सटीन रेस टू नाइन। तो इस बैकग्राउंड को सिक्सटीन रेस टू नाइन इस रेशियो में हमको क्रॉप कर लेना है। तो sixteen raise to nine select करने के बाद यहाँ पे सही टिक ऑप्शन को क्लिक करना है। तो अब हमारा जो बैकग्राउंड है वह सिक्सटीन रेस टू नाइन में हो गया है। अब इसमें हमको कोई भी फ़ोटो अपना लाना है। जैसे अपने आपके पास में कोई फ़ोटो सेव है उसको यहाँ पे लाना है। नीचे दिए गए जो ऑप्शंस हैं इनको लेफ्ट की तरफ स्लाइड करिए तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा ऐड फ़ोटो। ऐड फ़ोटो पे क्लिक करिए। तो ऐड फ़ोटो पे क्लिक करने के बाद सीधे हम गैलरी में आ जाएंगे और यहाँ पे जो आपके मोबाइल में फ़ोटोज हैं वो आपको दिखने लगेंगे। तो जैसे मैं इस फ़ोटो को सिलेक्ट कर रहा हूँ और ऐड वन पे क्लिक कर देंगे। आप मल्टीपल फ़ोटोज सेलेक्ट कर सकते हैं और ऐड पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैं एक ही फ़ोटो ले रहा हूँ और ऐड वन पे क्लिक कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये फ़ोटो आपके बैकग्राउंड में इस तरीके से आ गया। अब मान लीजिए कि मुझे इस फ़ोटो का बैकग्राउंड हटाना है, सिर्फ इमेज को ही लेना है। तो अब आप नीचे देखेंगे आप एक ऑप्शन आपको दिख रहा है रिमूव बैकग्राउंड। इस रिमूव बैकग्राउंड पे जब आप क्लिक करोगे तो लेफ्ट साइड में आपको रिमूव बैकग्राउंड दिखेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए।
तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ इमेज बचा, बाकी का बैकग्राउंड पूरा रिमूव हो चुका है। इसको वापस से रिस्टोर करना है तो राइट साइड में रिस्टोर ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके आप इसको रिस्टोर कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अभी मैं इसको रिमूव ही रखता हूँ। अब देखिए ये इस इमेज को मुझे रोटेट करना है, तो रोटेट करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है फ्लिप रोटेट। तो फ्लिप रोटेट पे ये चार ऑप्शंस हैं, इसमें से मैं इस ऑप्शन से इमेज को रोटेट कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे शैडो ऑप्शन है, तो आप इमेज के पीछे शैडो देना चाहें तो कर सकते, उसको यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, ओपेसिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये सारे बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस आपको दिख जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे आप क्रॉप ऑप्शन देख सकते हैं, इससे आपको फ़ोटो का जो भी पार्ट आपको क्रॉप करना है आप अपने इमेज का पार्ट क्रॉप करके टिक पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में रिप्लेस का ऑप्शन दिखेगा। अगर आपको इस इमेज को रिप्लेस करना है तो इस पर क्लिक करके आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो देखिए मैंने ये सिलेक्ट किया तो फ़ोटो रिप्लेस हो गया। ठीक है, कोई भी फ़ोटो आप यहाँ से रिप्लेस कर सकते हैं। एकदम लेफ्ट साइड में आपको गैलरी का आइकन दिख रहा है, आप गैलरी से जाके वापस कोई भी फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे अभी मैं इस फ़ोटो को लेकर आता हूँ, तो ये फ़ोटो आ गया है। अब इसका मैं फिर से बैकग्राउंड रिमूव कर देता हूँ। तो ऐसे इसका बैकग्राउंड रिमूव हो गया। और यहाँ से आप इसको स्लाइड करके कम या ज़्यादा, छोटा या बड़ा इमेज को कर सकते हैं। अब इसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं। फ्लिप रोटेट आपने देख लिया, शैडो का ऑप्शन आपने देख लिया। यहाँ पे शैडो पे क्लिक करने के बाद देखिए एक मेन्यू ओपन होता है जिसमें नन, अगर शैडो हटाना है तो आप नन पे क्लिक कर दीजिए। एडजस्ट पे जाके आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, पोजीशन ऊपर नीचे कर सकते हैं। कलर्स किस तरीके का आपका शैडो होना चाहिए वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो ये इस तरीके के बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। तो अभी मैं शैडो को हटा देता हूँ, तो नन पे क्लिक कर दूंगा। कट आउट मैंने आपको बता दिया, कोई एक पार्ट इमेज से काटना है तो आप काट सकते हैं। यहाँ पे इफेक्ट, इफेक्ट्स के ऑप्शन है, ब्लेंड है, बॉर्डर, बॉर्डर पे आप इस तरीके से फ़ोटो के चारों तरफ बॉर्डर दे सकते हैं। बॉर्डर का कलर आप चेंज कर सकते हैं, कोई भी कलर आप यहाँ से ले सकते हैं। और इस बॉर्डर की लाइन को कम या ज़्यादा भी आप कर सकते हैं।
देखिए यहाँ से इस अमाउंट को आप कम या ज़्यादा जितना भी आप बॉर्डर पतला या मोटा रख सकते हैं। यहाँ से फ्रेम ऑप्शन है, यहाँ से आप फ्रेम दे सकते हैं। पिक्चर को आपको फ्रेम में फिट करना है तो फ्रेम में फिट कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी मैंने करीब करीब आप लोगों को जो मेन फीचर्स हैं वो मैंने बता दिया। इसको जब आप इस्तेमाल करेंगे तो अपने आप चीज़ें समझ में आने लगेंगी। अब चलिए एक थंबनेल बना ही लेते हैं और देखते हैं कि कैसा थंबनेल हमारा बनता है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे प्लस आइकन है, प्लस पे क्लिक करने के बाद क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। तो प्लस पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले ऑप्शन दिख रहा है टेक्स्ट। तो टेक्स्ट पे क्लिक करके हम जो भी लिखना चाहें थंबनेल में वो लिख सकते हैं। जैसे मैं लिखता हूँ कि मोबाइल से, तो दोस्तों यहाँ पे मैंने टेक्स्ट लिख दिया है, मोबाइल से थंबनेल बनाना सीखें सिर्फ दो मिनट में। अब इसको यहाँ पे टिक पे क्लिक करके इमेज के ऊपर इस तरीके से बैकग्राउंड पे हमारा यह आ जाएगा। अब देखते हैं कि और हम टेक्स्ट में क्या-क्या फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमारे पास में यहाँ पे आपको फॉन्ट्स दिख जाएंगे, जो फॉन्ट्स का इस्तेमाल करके आप अपने फॉन्ट्स को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे कलर ऑप्शन है, कलर ऑप्शन पे जाके आप टेक्स्ट के कलर्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। हाईलाइट ऑप्शन से आप टेक्स्ट को जो कलर से हाईलाइट देना चाहें उस कलर में हाईलाइट आप कर सकते हैं। इसके बाद है स्ट्रोक ऑप्शन। स्ट्रोक ऑप्शन करने के बाद आपका जो टेक्स्ट है इस तरीके से दिखेगा। अब स्ट्रोक में भी आप कलर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लैक, जो भी कलर आप स्ट्रोक में यूज करना चाहते हैं वो कलर आप यूज कर सकते हैं और स्ट्रोक के अमाउंट को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप स्ट्रोक का यूज कर सकते हैं। इसके बाद है यहाँ पे स्पेसिंग। स्पेसिंग वाले ऑप्शन से यह ऑप्शन दोस्तों जहाँ पे आपको ये पिंक कलर का, जिस फीचर्स के ऊपर पिंक कलर का सिंबल दिख रहा है, इससे समझ लीजिए कि यह प्रीमियम कस्टमर्स के लिए यह फीचर उपलब्ध रहेगा, बाकी की चीज़ें फ्री यूजर्स के लिए भी रहेंगी। तो मैं प्रीमियम यूज कर हूँ इसलिए मुझे स्पेसिंग ऑप्शन यूज करने को मिल रहा है। अब स्पेसिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहे हैं, कैरेक्टर और लाइन। आप अक्षरों के बीच की स्पेस को कम कर सकते हैं इस तरीके से, लेफ्ट या राइट करके। ठीक है, इसके अलावा जो लाइंस है उस लाइन को भी आप ऊपर नीचे कम या ज़्यादा, दूर या पास कर सकते हैं। तो ये स्पेसिंग ऑप्शन से हम एडजस्ट कर सकते हैं। ओपेसिटी, ओपेसिटी में जाके हम बैकग्राउंड से मिलता जुलता इसकी ओपेसिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद एक ऑप्शन है स्टाइल। स्टाइल पे जाके आप पहले से दिए हुए यहाँ पे कुछ स्टाइल्स रहते हैं, उस स्टाइल में अपने टेक्स्ट को कर सकते हैं। जैसे मैं इस स्टाइल पे क्लिक करूँगा तो मेरे सारे टेक्स्ट उस स्टाइल में हो जाएंगे। इस पे क्लिक करूँगा तो इस तरीके से हो जाएंगे।
ठीक है, तो एक कुछ ऑप्शंस है। इसके अलावा टेक्स्ट में आप शैडो इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्लर या ब्लर को स्लाइड करके कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ओपेसिटी को बढ़ा सकते हैं इस तरीके से। ब्लेंड, ब्लेंड का इस्तेमाल आप लेटर को इस तरीके से घूम मूव करने के लिए कर सकते हैं। ठीक है, और लेटर को अपने हिसाब से अपने फिंगर से स्लाइड करके आप कहीं भी अपने बैकग्राउंड के ऊपर मूव कर सकते हैं। और यहाँ पे आप नीचे एरो दिख रहा है, इससे आप स्लाइड करके टेक्स्ट को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। इसके बाद आपके राइट साइड में एक देखिए ऑप्शन दिया हुआ है, जिसको आप स्लाइड करके अक्षरों को की लाइंस कम कर या ज़्यादा कर सकते हैं इस तरीके से। दोस्तों करीब करीब हमने अपना टेक्स्ट वगैरह यहाँ पे इंटर कर लिया है। अब चलिए इसको हम फाइनल थंबनेल के रूप में सेव करते हैं। तो सेव करने के पहले मुझे ये जो इमेज मैंने लिया है ये मुझे पसंद नहीं आ रहा है, तो इसको मैं रिप्लेस करके दूसरा इमेज यहाँ पे डालूंगा। तो इसके लिए मुझे क्या करना है, ऐड फ़ोटो पे जाना है। जो जहाँ पे मेरा फ़ोटो सेव है वहाँ से मुझे उस फ़ोटो को पिक करना है। तो इस फ़ोटो को मैंने यहाँ से ले लिया और इसका बैकग्राउंड मेरे को रिमूव कर देता हूँ। ठीक है, और अब ये जो मोबाइल से थंबनेल मैंने टेक्स्ट लिखा है इसको मैं लेफ़्ट साइड में कर देता हूँ। ठीक है, इसको थोड़ा सा मैंने बड़ा कर दिया। और ये जो मैंने इमेज लाया है मेरा, इसको भी मैं बड़ा कर लेता हूँ। और इसको मैं यहाँ से राइट साइड में यहाँ पे फिट कर देता हूँ। थोड़ी सी स्पेसिंग मैं बढ़ा देता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा करीब करीब लाइंस है, तो स्पेसिंग पे जाके मैं लाइंस के स्पेस को थोड़ा सा इस तरीके से बढ़ा देता हूँ। तो अभी मुझे मेरा थंबनेल करीब करीब अच्छा लग रहा है। मैं एक बार टेक्स्ट के स्टाइल्स को भी चेंज करता हूँ, थोड़ा सा अट्रैक्टिव स्टाइल्स पे जाऊँगा। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, टेक्स्ट पे क्लिक करके टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेना है। तो इसके बाद मुझे जाना है स्टाइल्स में, यहाँ पे देखते हैं कोई बेटर स्टाइल है क्या। तो ये स्टाइल भी उतना पसंद नहीं आ रहा है, ये भी उतना अच्छा नहीं है। हाफ हाफ यह वाला जो स्टाइल है यह मुझे थोड़ा ज़्यादा पसंद आ रहा है, तो मैं इसी को फाइनल करूँगा। अब इससे मैं इसको थोड़ा सा लेफ़्ट साइड में स्लाइड कर देते हैं। तो देखिए करीब करीब मेरा पूरा लेटर्स इमेज पे काफ़ी अच्छी तरीके से दिख रहा है। इमेज लेटर्स को मैं थोड़ा सा एडजस्ट भी कर देता हूँ, थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ।
अब दोस्तों ये तो मैंने जो, जो इमेज लगाना था इमेज लगा दिया, जो मुझे टेक्स्ट लिखना था वो भी मैंने लिख दिया। अब कुछ हम स्टिकर्स वगैरह भी इसमें ऐड कर सकते हैं, तो उसके लिए मैं स्टिकर पे क्लिक करूँगा। जैसे मुझे YouTube के लिए थंबनेल बना रहा हूँ तो YouTube यहाँ से हम YouTube का आइकन ऐड कर देते हैं। तो यहाँ आपको सर्च करना है YouTube, तो YouTube के बहुत सारे आइकन्स आपको इस तरीके से यहाँ पे दिख जाएंगे। आपको जो भी YouTube का आइकन, अ, यूज करना है आप उसको यूज कर सकते हैं। तो मैंने ये वाला आइकन चूज किया था, इसको छोटा कर लेते हैं हम। YouTube वहाँ पे लिखने से थोड़ा, अ, और अट्रैक्टिव लग रहा है थंबनेल। तो अब इस चीज़ को मैं मुझे फाइनल करना है। तो इतना करने के बाद अब आपको यहाँ राइट कॉर्नर में टिक ऑप्शन दिख रहा है, तो टिक पे क्लिक कर दीजिए। तो आपका थंबनेल पूरी तरह से बनके तैयार हो गया। अब बनके तैयार हो गया तो इसको हमें इमेज में अपने सेव करना पड़ता है। तो इमेज में सेव करने के लिए आपको यहाँ पे ऊपर सबसे टॉप पे डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है, तो डाउनलोड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, save as JPG, save as PNG, save as PDF. तो जो गोल्ड फीचर वाले हैं, जो पेड वर्जन यूज कर रहे हैं ऐप का, वो नीचे के दो ऑप्शन यूज कर सकते हैं। फ्री वालों के लिए सेव एज जेपीजी है, तो मैं जेपीजी पे ही क्लिक करके देखता हूँ। तो सेव एज जेपीजी पे क्लिक करके फिर सेव कर देना है। सेव करने के बाद अब हमको इसको मिनिमाइज कर लेना है और चलना है सीधा अपने गैलरी में, देखना है कि हमारा थंबनेल वहाँ पे सेव हुआ या नहीं। तो हम गैलरी पे क्लिक करते हैं। तो गैलरी पे आप देखिए यहाँ पे इस तरीके से थंबनेल का फ़ोटो दिख रहा है, दो दो फ़ोटो सेव हुआ है। ठीक है, अब आप अपने YouTube के स्टूडियो में जाकर किसी भी, अ, वीडियो का थंबनेल चेंज करना है तो वहाँ से आप कस्टम थंबनेल ऑप्शन सेलेक्ट करके अपने गैलरी से अपने द्वारा बनाए गए थंबनेल को सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो में आपको काफ़ी ज़्यादा समझ आया होगा थंबनेल बनाने के बारे में। मिलते हैं ऐसे और भी टिप्स वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।